दोस्तों, हर देश की खुद की एक मौसम विभाग की संस्था होती है जो कि उस देश को बताती है कि उनके कौन से इलाके में ज़्यादा बारिश या फिर मौसम की ज़्यादा कमी होने वाली है। तो आज के इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम इसी एक संस्था के बारे में बात करने वाले हैं। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि imd क्या होता है और इसका fullform क्या है। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे comment करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग कौन से राज्य में रहते हो। तो अब जान लेते हैं कि imd क्या होता है। दोस्तों, हर देश में पर्यावरण और मौसम से संबंधित जानकारी देने के लिए एक संस्था बनाई गई होती है। ऐसी ही एक संस्था भारत में भी मौजूद है जिसका नाम है imd. IMD हमें होने वाले मौसम के बदलाव और आने वाले तूफानों की सूची देता है। imd का fullform होता है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ये इसका fullform है। हिंदी में इसे भारत मौसम विज्ञान विभाग भी कहते हैं। ये भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एक शाखा है। इसका काम मौसम संबंधी भविष्यवाणी करना, मौसम का पूर्वानुमान करना और आने वाले भूकंप के बारे में जानकारी देने का होता है। तो अब तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि imd संस्था क्या होती है और यह क्या काम करती है। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।